2020 में थाना परासिया जिला छिंदवाड़ा में धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया था, जिसमें आरोप था कि 16 छात्रों को NAFS का डिप्लोमा न देकर किसी अन्य संस्था का डिप्लोमा दिया जा रहा है। गौरतलब है कि इस प्रकरण में NAFS डायरेक्टर डॉक्टर सुशांत कुमार मेश्राम ने छिंदवाड़ा में शुभम काले नामक व्यक्ति को अपने कॉलेज की फ्रेंचाइजी दी थी। शुभम काले द्वारा कुछ फर्जीवाड़े के चलते डॉक्टर सुशांत कुमार ने सन 2019 में ही छिंदवाड़ा का सेंटर टर्मिनेट कर दिया था और nagpur पुलिस कमिश्नर के पास इस संबंध में शिकायतें भी की थी।
छिंदवाड़ा सेंटर टर्मिनेट होने के बाद भी शुभम काले द्वारा NAFS और डॉक्टर सुशांत कुमार के नाम पर एडमिशन ली जा रही थी। NAFS संस्था में पीड़ित छात्र रजिस्टर ही नहीं किए गए और न ही उनके फॉर्म NAFS मुख्य कार्यालय भेजे गए। जब यह छात्र NAFS में रजिस्टर ही नहीं हुए और न ही उन्होंने NAFS की परीक्षा दी, तो किस आधार पर इन छात्रों को डॉक्टर सुशांत कुमार का डिप्लोमा देते? छात्रों को शुभम काले द्वारा की गई धोखाधड़ी का पता चला तो उन्होंने डॉक्टर सुशांत कुमार से संपर्क किया। डॉक्टर सुशांत कुमार स्वयं छात्रों के साथ छिंदवाड़ा एसपी को मिले और बताया कि उनके नाम पर बहुत बड़ा फर्जीवाड़ा हो रहा है। उन्होंने छात्रों के साथ मिलकर लिखित शिकायत भी दी थी, पर कुछ दिनों के बाद उल्टा परासिया पुलिस ने बिना कोई जांच किए इस प्रकरण में शुभम काले के साथ डॉक्टर सुशांत कुमार को भी आरोपी बनाया। यह प्रकरण छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश का था, पर NAFS Nagpur महाराष्ट्र कॉलेज को बदनाम किया जा रहा था और फोटो भी छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश कॉलेज की ना दिखाकर NAFS Nagpur महाराष्ट्र की दिखाई जा रही थी और इसके बारे में झूठी खबरें कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा NAFS को बदनाम करने के लिए जानबूझकर दिखाई जा रही थी। इस झूठे केस के खिलाफ डॉक्टर सुशांत कुमार ने जबलपुर हाईकोर्ट में अपील भी की। आखिर में स्थानिक न्यायालय ने ही इस प्रकरण की गहराई से जांच और सुनवाई की और इस प्रकरण में डॉक्टर सुशांत कुमार पूरी तरह निर्दोष साबित हुए और उन्हें कोर्ट ने बाइज्जत बरी किया और पुलिस को फटकार भी लगाई। परासिया में NAFS ने नहीं बल्कि NAFS Nagpur और डॉक्टर सुशांत कुमार के नाम पर फर्जीवाड़ा किया था, पर आखिर सच सामने आ ही गया। इसलिए कहते हैं ना, सत्य की ही जीत होती है।